सब्सक्राइब करने जा रहे हैं पीएज़ी एडमिशन इंसेंटर युनिवर्सिटी और सब्जक्ट सीट अवेलेबिल है वैरी लोग फीट स्ट्रक्शर है और सीखेजार अगर नेट सैट या जोइन सीएसाइब नेट है तो आपको एंटन स्टस नहीं देना है डिरेक्ट एडमिशन आपको मिल जाएगी और फी बहुत ही कम है चली हम आप हम आगे बढ़े आप मार्चेनल पे नहीं है तो मार्चेनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए फ्रेंट सोलेटिव के साथ शेयर कीजिए औ आपैकलगे पॲिस में धेक अप्लाइट सच इसके अंदर सअच में इसके जो एडिया उसर्च है ओभी इसमें दियेये हैं फिजिक्स ब्राइब ऑर अदर ब्रांच भी a mathematical ब्रांच है इसमें और चैमिकल सआइंस ब्रांच है इसमें और कैमिकल सचि आलग से से मृटीस दि Engineering है, Electronic and Communication Engineering है, Electrical Engineering है, Energy है, English है, Environmental Science है, Food Engineering and Technology की है, Mathematical Science है, Molecular Biology and Biotechnology की सीट से है, Mechanical Engineering की सीट से है, Physics, Sociology, Center for a Multidisciplinary Research, यह सारे सब्जेक्ट देखने को मिल रहे हैं, इसमें Feast Structure आप देख पा रहे हैं, काफी कम है इसमें, Normal Study जो आप करने जा रहे हैं, वो से भी कम है इसमें, Hostel Admission Feast भी कम है, Tuition Feast काफी कम है, और अगर आप Interested और आपका सब्जेक्ट इसमें अवेलेबल हैं, तो आप इससे ज हैं, तो PhD की बहुत हायर फीस, इसमें जो हम बात कर लेते हैं, इसमें जो Last Day Day 28 January है, तब तक आप ब्लाइक कर सकते हैं, और इसकी लिस्ट होगी जो Personal Interview के लिए, वो 4 February को आ जाएगी, और इसमें Personal Interview जो दिये जाएंगे, वो 10 से 12 February के बीच में, और Date of Publication of List of Selected Candidate 22nd February है, और Date of Payment of Fees and Provisional Admission 23rd से 25 February के बीच में है, यह जो Notification निकल कर आ रहा है, वो निकल कर आ रहा है, तेजपुर्ज यूनिवर्सिटी या सेंटर्ल यूनिवर्सिटी है यह, इसमें बता जा रहा है कि अगर आप Netset, PhD होगरे, Sorry, Netset हैं, जोइन CSI आ रहे हैं, तो आप अप्लाइ कर सकते हैं, और इसकी जो अप्लाइ करने की Fees की बात करें, तो 800 रुपीज है, जनल के लिए, और 400 SC और ST और PWD के लिए हैं, इस पूरी PDF को डाउनलोड कहां से कर सकते हैं, हम वो बात कर लेते हैं, आपको यहां पे आने के लिए Google पर सरच कर सकते हैं, तेजपुर यूनिव लिक में ही आपको PhD admission का link provide हो जाएगा, जिसमें की, जैसे की लिखावा है की admission 2021 और 2022, जैसे ही आप admission वाले link पे click करेंगे, एजपुर यूनिवर्सिटी, admission 2021, तो आपको यह link दिख जाएगा, यहां पर उपर उपर ही आपको admission notice for PhD program 2022 दिख जाएगा, आप click करेंगे, पूरी PDF डाउनलोड हो जाएगी, आप इसको अची तर से fill कीजिए, इस से related कोई भी question या क्यारी और तो comment कर सकते हैं, फिर मिलते है नेक्स वीडियो के साथ, keep watching our channel, thank you for watching our channel.